नमस्कार किसान भाइयों, आज हम लोग बात करने वाले हैं गन्ने की फसल में जो हमारा poka Boeing लगता है उसके लक्षण क्या हैं, इसकी रोकथाम आप कैसे करें, इसके संबंध में आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। किसानों, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये हमारा poka Boeing ही गन्ने की फसल में लगा हुआ, जैसा कि आप लोग को वीडियो में नज़र आ रहा होगा। अगर हम लोग इसमें बात करें इसके सबसे पहले लक्षणों की, तो आप देख पा रहे होंगे ये हमारा जितनी भी ये लीफ है, देख रहे होंगे जितना पत्ता है इस पर देख रहे होंगे आपको सल, आपको सिलवटें आपको इस पर नज़र जरूर आएंगी। ये देख रहे होंगे ये सिलवटें आपको इस पे पूरे पत्ते पे आपको नज़र आएंगी। इस किसान में सिलवटें ऐसी होती हैं जैसे कि हम लोग कोई सूती कपड़े को हम अगर हम लोग भिगो दें, उसको बाद निचोड़ते हैं तो उसमें जो सिलवटें पड़ती हैं उसी तरीके से किसान वीरों आपको इसमें भी सिलवटें नज़र आएंगी। और सिलवटें होने के बाद में देख रहे होंगे आप ये पत्तियाँ देख रहे हैं आपस में फंसना स्टार्ट हो जाती हैं, आपस में ये देख रहे होंगे ये मिल जाती हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे ये। और ये देख रहे होंगे यहाँ से किसान वीरों देख रहे होंगे ये पूरी पत्ती यहाँ से यहाँ से पूरी बैंड होके जो दूसरी पत्ती थी उसमें चिपक गई है। और देख रहे होंगे ये गुच्छा सा किसान वीरों बन जाता है, देख रहे होंगे ये देख रहे होंगे आप। और ये सिलवटें आपको दिखाता हूँ, देख रहे होंगे सिलवटें, ये देख रहे हो आप, ये सिलवटें पड़ी हुई हैं इसमें। ये किसान को ये poka Boeing का किसान प्राइमरी सिम्टम्स होता है जो आप देख रहे होंगे, ये सिलवटें जो पड़ती हैं ये देख रहे होंगे, ये किसान में इसका प्राइमरी सिम्टम होता है। और उसके बाद दूसरे सिम्टम्स में देख रहे होंगे पत्तियां फोल्ड हो जाती हैं आपस में, देख रहे होंगे ये मिल जाती हैं और पूरी नीचे की तरफ झुक जाती हैं, पूरा झुंड सा बन जाता है। ये किसानों इसका दूसरा लक्षण है। तीसरे लक्षण में किसानों में क्या होता है कि हमारी जो बीज वाली ये होगी ना पोंगी, ये इसको हम लोग बोलते हैं, ये किसानों लोग बिल्कुल सड़ के गल के नीचे गिरना स्टार्ट हो जाती है। इसमें अभी ऐसा हुआ नहीं है क्योंकि अभी इसमें ये भी सेकंड स्टेज पे जब इस किसान भी इसमें ज़्यादा बिल्कुल खतरनाक हो जाएगा अगर हम लोग इसमें स्प्रे नहीं करेंगे तो ये यहाँ से बिल्कुल इसकी गोभ होगी किसानों ये सड़ गल के नीचे ज़मीन की तरफ गिरने लगेगी। ये देख रहे होंगे आप किसान ये चीज़, ये किसान एक्चुअल में जो कहते हैं हम लोग poka Boeing, वो इसमें काफ़ी ज़्यादा इसमें लगा हुआ जैसा कि आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। तो सर ये हुआ हमारा poka Boeing के लक्षण। अब किसान होता क्या है, कई किसान भाई हमारे करते क्या हैं कि poka Boeing और टॉप बोरर में इतना पहचान नहीं कर पाते, जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे अभी प्राइमरी सिम्टम्स का यहाँ देख रहे होंगे आप, ये देख रहे होंगे, ये देख रहे होंगे पूरा इस पर धारियाँ बनी हुई हैं, देख रहे होंगे आप, जो हमने सिलवटें बता रहा था, ये इस किसान वीरों इसका प्राइमरी सिम्टम्स है, धारियाँ इस पर आपको सिलवटें नज़र आएंगी, ये देख रहे होंगे आप साफ तौर पे, ये देख सिलवटें नज़र आ रही होंगी। और दूसरे में देख रहे होंगे ये दूसरे स्टेज में पौधा पहुंचा हुआ है, इस पर देख रहे होंगे पूरा गच्छा ऊपर पत्तियां आपस में बिंद गई हैं, देख रहे होंगे, ये इसका दूसरी स्टेज है। और तीसरी में किसान वीरों क्या होता है कि पूरा बीज से हमारी जो गोभ होगी वो सड़क के नीचे गल नीचे गिर जाती है। अब बात करते हैं कि हम लोग कि आप कैसे फ़र्क कर पाएँ कि ये poka Boeing है या आपके टॉप बोरर लगा हुआ। किसान जब आपके खेत में टॉप बोरर लगा होता है तब उस समय क्या होता है, आपको छर्रे देखने को मिलेंगे, आपका जो पत्ते होंगे उस पर आपको छर्रे नुमा आकृति देखने को मिलेगी जहाँ से सुंडी अंदर प्रवेश करती है। परंतु जो हमारा poka Boeing लगा होगा, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें poka Boeing लगा है, तो उसमें आपको कहीं भी देख रहे होंगे आपको बीच में छर्रे आपको कहीं इसमें कटे निशान नहीं आएंगे, किसी भी आप जितना भी आप पोर्शन देखेंगे नीचे से ऊपर तक किसान वीरों कहाँ कहीं भी आपको इसमें आप छर्रे नुमा आकृति आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो किसान वीरों ये हुआ हमारा पोका बोइंग। अब पोका बोइंग किसान एक लक्षण और है कि इसमें हमारी जो बीज वाली जो गोब होती है जब तीसरे स्टेज में पहुंचती है तो यहाँ से सड़ के गल के नीचे गिरने लगती है। तो कई किसान भाई इसको सोचते हैं कि वो टॉप बोरर की वजह से हो रही है, परंतु किसानों वो ऐसा नहीं है। अगर टॉप बोरर होता तो आपको उसमें कहीं उसमें छेद देखने को मिलते छर्रे नुमा, परंतु इसमें आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये आपका एक पोका बोइंग है। अब इसमें बात आती कि हम लोग इसका समाधान कैसे करें। समाधान के लिए किसान सबसे बढ़िया इलाज यह है कि इस, आप इसमें copper oxychloride 500 ग्राम 200 लीटर पानी में घोल लीजिए और इसको एक एकड़ के ऊपर स्प्रे कर दीजिए। अगर किसान में आप copper oxychloride डाल रहे हैं तो उसमें आप कोई भी अन्य दवा ना मिलाएं, ना ही आपको इसमें फंगिसाइड मिलाएं, क्योंकि copper oxychloride जो होता है ये दूसरों दवाओं के साथ रिएक्ट कर जाता है, तो आप इसको सिंगल ही डालें। अगर हम लोग दूसरी दवा की बात करें तो सर दूसरी दवा आप इसमें thiophanate methyl जो आती है हमारी सत्तर परसेंट वाली, वो आप इसमें डाल सकते हैं। उसकी अगर मात्रा की बात करें thiophanate methyl की, तो वो किसान वीरों आपकी तकरीबन चार सौ ग्राम आपकी दवा एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहती है। उसको आप दो सौ लीटर पानी में जब घोल लेंगे तो अगर आप उसकी स्प्रे करेंगे तो इससे भी किसान हमारा जो पोका बोइंग है, जो फंगस के कारण लगता है, ये कंट्रोल हो जाएगा। दोनों में से किसान वीरों आप कोई भी एक फार्मूला लगा सकते हैं, आपको दोनों यूज नहीं करने हैं, किसी दोनों में से किसी की भी आप एक को आप यूज कर सकते हैं। किसान ये रही हमारी पोका बोइंग के संबंध में कुछ जानकारी। आपको अगर अच्छी लगी हो तो किसान वीरों हमारे चैनल को आप Subscribe करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।